हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों आज आपसे बात करने वाला हूँ नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पे होने वाले एक और नए स्कैम को लेकर के, जो कि आपके साथ हो सकता है अगर आप जल्दीबाजी में कभी नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पहुँच रहे हैं। और मैं बता रहा हूँ कम से कम 200-300 रुपये ख़राब कर सकते हो अपने इसके अंदर, और हंसते हंसते अपना कटवा के आओगे, ये मेरी गारंटी है तुमसे, ठीक है। चलो, अगर इतना भी विश्वास करते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो सबसे पहले तो, क्योंकि आज कुछ बहुत ही यूनिक आपसे शेयर करने जा रहा हूँ, ठीक है। चलते हैं, रोल इंट्रो एंड फिर बातचीत करते हैं। तो जैसा कि आप लोग जानते हो कि New Delhi is my home town station and मेरी हर ट्रेन जर्नी की शुरुआत जो है न्यू दिल्ली से ही होती है। और अमूमन ऐसा होता है कि मैं जब भी किसी जर्नी को कर रहा होता हूँ और उसका मुझे व्लॉग बनाना होता है तो मैं न्यू दिल्ली स्टेशन टाइम पे पहुँच जाता हूँ। और टाइम से यहाँ पे मेरा मतलब है करीबन स्केड्यूल डिपार्चर से एक घंटा पहले, ताकि आराम से अपने सारे शॉट्स वगैरह ले सके, व्लॉगिंग वगैरह स्टार्ट कर सके एंड जो सिनेमैटिक वगैरह आप देखते हो वो सब आराम से हम प्लान कर सके। मैं इसलिए थोड़ा पहले पहुंच जाता हूँ। रिसेंटली एक जर्नी कर रहा था, कौन सी कर रहा था आपको आने वाले वक्त में देखने को मिलेगा, ठीक है। दस मिनट का सिर्फ मेरे पास गैप था कि मतलब मैं जब नई दिल्ली स्टेशन में एंटर कर रहा हूँ उसके बाद दस मिनट में वो ट्रेन जो है छूट जाएगी बस। और मैं बहुत बहुत ही हाइपरसोनिक वे में जो है वहाँ जा रहा होता हूँ। और आपको पता है न्यू दिल्ली पे सिक्योरिटी चेकिंग वगैरह होती है, ठीक है। तो ये स्कैम क्या है, स्कैम के ऊपर बात करते हैं। नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पे फ़िलहाल ऐसी कोई भी एंट्रेंस नहीं है जहाँ पे आप सिक्योरिटी चेकिंग को बाईपास करके जा सके, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैंडेटरी है, आपके लगेज चेक होंगे और आपको वो जो मेटल डिटेक्टर मशीन होती है उसमें से एक बार निकलना पड़ेगा, ये मैंडेटरी है। अब अगर आप नई दिल्ली स्टेशन आए हैं तो आपने देखा है वहाँ पे एक मेट्रो का स्काई वॉक बना हुआ है, जो कि बेसिकली नई दिल्ली मेट्रो स्टेशन को न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन से सीधा कनेक्ट कर देता है। तो अगर आप मेट्रो स्टेशन में उतरते हैं, सीधे एयरपोर्ट वाली बिल्डिंग में जाओ, वहीं से ही अपना कार्ड लगा के चेकआउट करो और आप सीधा स्काई वॉक से नई दिल्ली रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म वाली वे में चले जाओगे, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। अब यहीं पे सारा जो है खेल स्टार्ट होता है। होता क्या है कि यहाँ पे बहुत सारे लोग आते हैं और प्लस इन्होंने अब क्या करा है, जो नई दिल्ली स्टेशन पे प्रीपेड टैक्सी वाली जगह है, यानी कि के एफ सी जहाँ पे बना हुआ उसके पास जो एंट्रेंस थी उसको परमानेंटली बंद कर दिया है सोलह नंबर प्लेटफॉर्म पे, और इसको भी ऊपर स्काई वॉक पे शिफ्ट कर दिया है। तो नई दिल्ली रेलवे स्टेशन में उतरने वाली ऑलमोस्ट सारी भीड़ को ऊपर स्काई वॉक पे जाना पड़ता है और वहीं से ही वो आगे बढ़ सकते हैं। वहाँ पे हो जाती है इस कारण से बहुत ज़्यादा भीड़, बहुत ज़्यादा लोग वहाँ पे होते हैं और वहाँ पे लग जाती है लंबी लाइन, समझ गए। अब आप जब रेलवे स्टेशन पहुँचे और आपके पास टाइम कम है तो आप सबसे पहले वो लंबी लाइन देख करके भौकला जाओगे। और वहाँ पे जो आरपीएफ के लोग बैठे होते हैं, सीआईएसएफ के लोग बैठे होते हैं, वो लोग बिल्कुल आपके साथ कॉम्प्रोमाइज़ करने को रेडी नहीं होते। अगर आप उनसे जा करके बोलो कि भाई मेरी ट्रेन छूटने वाली है, प्लीज़ मुझे जाने दो एंड ऑल, वो बिल्कुल नहीं सुनेंगे आपकी, मेरी गारंटी है।
और वहीं पे कुछ जो है कूली वगैरह भी घूम रहे होते हैं, जो कि आपसे कहते हैं आपको बिना लाइन के ले जाएंगे तीन सौ रुपये लगेंगे, बिना लाइन के ले जाएंगे पाँच सौ रुपये लगेंगे, मतलब श्रद्धा अनुसार आपका काट देंगे जितना भी आप कटवा सको, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। पाँच सौ सौ ले दे के वो आपसे सौ दो सौ में ही मान जाएगा, पचास में ही मान सकता है, कुछ भी हो सकता है आपके साथ, वो आपके कम टाइम के ऊपर डिपेंड है, आप कितना बौखलाए हुए हो उस टाइम पे, आप कितना दिखा रहे हो सामने वाले को कि भाई मैं मेरी फटी पड़ी है। और बेसिकली आपसे वो सारे पैसे वैसे ले ला करके आपको एक जगह पे लेकर के जाएगा जहाँ पे एक्चुअली में आपका सिक्योरिटी चेकिंग होगा, बट वो भी एंट्रेंस है नई दिल्ली रेलवे स्टेशन के ऊपर सोलह नंबर प्लेटफॉर्म के ऊपर ही, लेकिन कोई उसको चेक ही नहीं करता है, ठीक है। तो नई दिल्ली रेलवे स्टेशन में जब आप एंटर करते हैं, एंटर करते ही जहाँ पे ऑटो स्टैंड आपको छोड़ता है, तो सोलह नंबर प्लेटफॉर्म की भी एक एंट्रेंस है जिसमें आप नॉर्मली जाते हैं और सीधा सिक्सटीन नंबर प्लेटफॉर्म पे निकलते हैं। यहाँ भी बहुत ज़्यादा भीड़ होगी, यहाँ आओगे यहाँ भी बहुत ज़्यादा भीड़ मिलेगी, but new Delhi railway station पे ही एग्जीक्यूटिव लॉन्च बना हुआ है सोलह नंबर प्लेटफॉर्म पर ही, उसके बगल में भी एक एंट्रेंस है और वहाँ बिल्कुल भी भीड़ नहीं होती, जो कि बेसिकली आपका रिटायरिंग रूम या फिर जनरल टिकट आपको बुक करनी है, प्लेटफॉर्म टिकट आपको लेनी है, वहाँ पे जाने वाली जो जगह है उसकी बात कर रहा हूँ। यहाँ पे भीड़ क्यों नहीं होती ये तो बता दो यार। यहाँ पे भीड़ इसलिए नहीं होती बिकॉज इसके ऊपर वाला जो आपका फुट ओवर ब्रिज बना हुआ है वो कम प्लेटफॉर्म से कनेक्ट करता है, लास्ट तक लेकर के नहीं जाता है, इसलिए वहाँ भीड़ नहीं होती और लोग वहाँ पर नहीं जाते क्योंकि वो एक लास्ट एंड वाला हिस्सा आता है। लोग जनरली उनकी जो टिकटें विकटें होती हैं वो बीच में होती हैं, बीच वाले फुट ओवर ब्रिज को लेना प्रेफर करते हैं, उस वाले को लोग इतना प्रेफर नहीं करते, इसलिए वहाँ भीड़ कम होती है और आपको सीधा उसी से ही जा कर के एंट्री करनी है। अगर आपके पास टाइम कम है, आपको सोचना ही नहीं, आपको बात ही नहीं करनी आपको किसी और को लेकर के, क्योंकि बाबू अगर किसी में फंस गए ना आप और ट्रेन छूट गई तो बस हो गया काम, ठीक है। तो भाई उस दिन भगवान ने थोड़ा सा साथ दिया मेरा और मैं जो है उस वाले जगह पे पहुंच गया समहाउ ढूंढते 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 ढूंढते, और मात्र दो मिनट पहले डिपार्चर से दो मिनट पहले मैं जो है ट्रेन में चढ़ गया था, ठीक है। वीडियो क्यों बना रहा हूँ भाई, क्योंकि नई दिल्ली रेलवे स्टेशन बहुत लोग आते हैं और हो सकता है ये वीडियो आपके जो है काम कर जाए, ठीक है दोस्तों। चलिए, तो ये वीडियो अगर आपको किसी भी तरीके से आपकी मदद करती है, आपके किसी जानकार की मदद करती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ। एंड क्या आपके साथ भी किस टाइप का कोई SCAM हुआ है नई दिल्ली रेलवे स्टेशन, नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पे, तो प्लीज़ कमेंट में बताइएगा। और अगर आप मुझे ईमेल करना चाहते हैं अपनी स्टोरी, तो प्लीज़ ये रही मेरी ईमेल, वहाँ पे आप मेल कर सकते हैं ताकि मैं औरों को अवेयर करने के लिए एक अपडेटेड वीडियो बना सकूँ, ठीक है। Have a nice day, good night.